नमस्कार दोस्तों, मैं अंशुल, मैं आप सभी का अपने चैनल Tech and Target पर स्वागत करता हूं। दोस्तों आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं TCS NQT interview experience of 2021 batch। दोस्तों ये interview एक्सपीरियंस है निंजा प्रोफाइल के लिए और दोस्तों ये interview एक्सपीरियंस हुआ है कल ही टेंथ नवंबर। दोस्तों ये मेरे पास पूरा interview एक्सपीरियंस रात को आया था, काफ़ी लेट मैं फिर बात भी की थी और शिवम से बहुत कुछ जाना था कि उनके interview कैसे हुआ। और दोस्तों प्लीज़ इस वीडियो को लास्ट तक देखिए और जानिए कि इनसे technical as well as HR questions क्या क्या पूछे गए हैं। दोस्तों वीडियो को आगे बढ़ने से पहले मैं आप सभी को एक चीज़ बता दूं। दोस्तों मैंने एक डाल रखा है पोल जिसमें मुझे रिस्पॉन्स इतना कुछ ज़्यादा नहीं मिल रहा है, 74% और 26 नो कर रहे हैं। अगर दोस्तों आपको और TCS NQT experience चाहिए, मेरे पास ऑलरेडी बहुत सारे आ चुके हैं, तो प्लीज़ दोस्तों इसको 80 से ऊपर कीजिए, क्योंकि दोस्तों थोड़ा बहुत एंगेजमेंट दिखाइए। और दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करते से पहले दोस्तों वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा, और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल Tech and Target को सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों Tech and Target को जल्दी जल्दी सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। तो दोस्तों इनका interview ड्यूरेशन था 45 मिनट्स। हाँ दोस्तों, क्योंकि इनसे दोस्तों बहुत सारी चीजें पूछी गई है, आप इस interview में पूछोगे काफी ज्यादा इनका मतलब मुझे अच्छा लगा पर्सनली, और इन्होंने जो अपने इंट्रोड्यूस योरसेल्फ पे बोला है वो भी बहुत अच्छे से मेंशन किया है हर चीज। दोस्तों इनकी में थे one H R, one T R and one M R. अब आप में से बहुत लोग कंफ्यूज होंगे भाई ये एम आर कौन होता है। दोस्तों ये पूछता है मैनेजरियल क्वेश्चंस। हाँ दोस्तों, managerial question mean situation based understandability, आप कैसे सिचुएशन को मैनेज कर सकते हो, लाइक जो कॉर्पोरेट वर्ल्ड में होता है उससे रिलेट पूछ लेगा। जैसे क्वेश्चन का एक एग्जांपल दे देता हूं मैं, अगर आपसे पूछ लेगा कि आपके बॉस ने आपको कुछ काम दिया है और आप नहीं कर पा रहे हो, तो आपको अपने फ्रेंड से करवाना है, किसी से करवाना है, तो आप कैसे करवाओगे, कुछ ऐसे रिलेटेड क्वेश्चन पूछ सकता है दोस्तों। अब हम डिस्कस करते हैं दोस्तों interview क्वेश्चन। दोस्तों interview क्वेश्चन डिस्कस करने से पहले मैं पहले बता दूं, मैंने कल ही एक वीडियो डाल दिया है निंजा प्रोफाइल का, उसको भी जाकर चेक कीजिए, उसमें भी आपको बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन मिलने वाले हैं दोस्तों। पहले हम देखेंगे दोस्तों टेक्निकल क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है दोस्तों introduce yourself. Introduce yourself में दोस्तों इन्होंने बहुत ही अच्छे से आंसर दिया है। I prepare this answer from your video. हाँ दोस्तों, इन्होंने आंसर Tech and Target की एक वीडियो है tell me something about yourself, जिसका लिंक मैंने अपने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है दोस्तों, उस वीडियो को जाकर चेक कीजिए। हाँ दोस्तों, फिर इन्होंने लिखा है and in technical skills I have mention Python and tell them I have use NumPy and pandas library. Means इन्होंने पांडास एंड नमपाई लाइब्रेरी भी यूज कर रखा था और इन्होंने मेंशन किया। मैंने उनसे स्पेसिफिकली पूछा भाई नमपाई और पांडास स्पेसिफिकली क्यों मेंशन किया। शिवम ने बोला सर मैं चाहता था कि वो मुझसे नमपाई और पांडास पर क्वेश्चन पूछे, क्योंकि मैंने वो दोनों लाइब्रेरीज जो पाइथन की है बहुत अच्छे से यूज कर रखी है। दोस्तों एक बात और बता दूं, जो मेरा ये वीडियो है tell me something about yourself, इसमें दोस्तों आपका पूरा का पूरा इंट्रोडक्शन प्रिपेयर हो जाएगा बहुत अच्छे से, और आपको आइडिया भी लग जाएगा कि आपको इंट्रोड्यूस योरसेल्फ में कितना बोलना है और कैसे बोलना है, क्योंकि हम लोग बहुत कंफ्यूज होते हैं कि हम लोग को आइडिया ही नहीं लग पाता कि इंट्रोडक्शन में कितना बोले, कितना नेसेसरी है कितना नेसेसरी नहीं है। अब दोस्तों नेक्स्ट देखिए, इनने बोला है in projects I mention just one project. हाँ दोस्तों, इन्होंने सिर्फ एक प्रोजेक्ट मेंशन किया था अपने tell me something about yourself में।
नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया दोस्तों, tell me about your project. इन्होंने दोस्तों बहुत ही अच्छे से अपने प्रोजेक्ट के बारे में बता दिया है। फिर आया दोस्तों from where you learn machine learning. अब आप लोग सोचेंगे भाई मशीन लर्निंग कैसे आ गई। दोस्तों इनका जो प्रोजेक्ट था वो मशीन लर्निंग से ही रिलेटेड था, जिसमें उन्होंने नमपाई और पाइथन यूज कर रखे। अब आपने शिवम का दिमाग देखा, उसने वही वही चीजें बोली हैं जो उसने यूज कर रखी हैं। और भाई जो जो हम प्रोजेक्ट करते हैं वो हमें आइडिया लग जाता है कि कैसे यूज होती है। इन्होंने कुछ भी एक्स्ट्रा नहीं बोला। इनका प्रोजेक्ट पाइथन पे था, मशीन लर्निंग यूज की है, उसमें दोस्तों लगाई है इन्होंने नमपाई एंड पाइथन। फिर interviewer ने पूछा भाई कहाँ से मशीन लर्निंग सीखे, तो आप ध्यान रखिए यार, उतना स्पेसिफिक बोलिए, मतलब दिमाग लगा के उस वीडियो में मेरी जो tell me something about yourself है ना, उसमें आपको पता चल जाएगा कि कैसे आपको interview क्रैक करना है। कि इतना ही बोलिए, आप देखिए पूरा interview देखना, इनसे जावा सी के बारे में कुछ पूछा ही नहीं है यार, इनका इनके डोमेन से ही क्वेश्चन पूछे गए हैं। I have done one course on Udemy, इन्होंने दोस्तों मेंशन कर दिया। नेक्स्ट था can you show me the code of your project screen sharing. अब दोस्तों एक बात बता दूं, अगर आपने कोई भी प्रोजेक्ट कर रखा हो, अगर दोस्तों उसका आपके पास कोड हो तो अपने लोकल सिस्टम पर रेडी रखिए, क्योंकि interviewer पूछ सकता है कि भाई अपना कोड दिखा दो। क्योंकि हम में से आज बहुत लोग होते हैं कि मजाक में बोल देंगे सर मैंने कोड कर रखा है और उसकी थ्योरी भी बता देंगे, बट interviewer को कभी कभी अगर सेटिस्फाइड करना है, उसको सेटिस्फिकेशन सेटिस्फाई होना होता है तो कभी कभी पूछ सकता है भाई स्क्रीन शेयर करके अपना कोड दिखा सकते हो। Tell me something about NumPy and pandas. दोस्तों मानो मेरी शिवम ने बहुत अच्छे से नमपाई और पांडास के बारे में बता दिया। नमपाई होती है दोस्तों न्यूमेरिक कैलकुलेशन और पांडास डेटा रिलेटेड काम के लिए, डेटा मैनिपुलेशन के लिए यूज होती है। इन्होंने बहुत अच्छे से बताया क्योंकि इन्होंने हर एक चीज अपने प्रोजेक्ट पर यूज कर रखी थी नमपाई और पांडास, और मशीन लर्निंग पर प्रोजेक्ट डिपेंड था, उस, उसमें भी interviewer ने पूछ लिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, any future scope of this project. दोस्तों हाँ, इन्होंने जरूर मेंशन किया कि यस सर फ्यूचर स्कोप है इस प्रोजेक्ट का, क्योंकि यार इन लोगों ने मालूम है क्या किया था, इन्होंने टैक्स प्रेडिक्शन की थी। इन्होंने जैसे टैक्स कोई है वो पॉजिटिव है नेगेटिव। अब आप सोच रहे होंगे यार ये तो बहुत पुराना हो गया, पर ठीक है यार, ऐसा फ्रेशर अगर ये आपने प्रोजेक्ट किया है तो बहुत बढ़िया बात है। ये नहीं सोचना है कि बहुत पुराना हो गया, मशीन लर्निंग आती है यही बहुत बड़ी बात हो गई यार। अगर आप आज बहुत कॉमन प्रोजेक्ट होता है लाइब्रेरी मैनेजमेंट, जो हम सी प्लस प्लस से बनाते हैं, जिसमें सी हैश भी यूज करते हैं, वो अगर आप मेंशन करते हो भाई वो ट्वेल्थ क्लास का प्रोजेक्ट हो जाता है, बट स्टिल आप फ्रेशर्स हो तो आप वो भी प्रोजेक्ट मेंशन कर सकते हो, ऐसा कुछ नहीं है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन था you did it all alone और is it a team project. दोस्तों हाँ, इनका टीम प्रोजेक्ट था, इन्होंने बहुत अच्छे से मेंशन किया और इन्होंने अपना रोल पूरे तरीके से बताया था प्रोजेक्ट का कि सर मैंने ये किया था। बट दोस्तों एक बात बता दूं, शिवम लीडर थे उसके, इन्होंने मेजोरिटी ऑफ द काम किया था इस प्रोजेक्ट का, तो इन्होंने बहुत confidently NumPy, Python, machine learning, Python के बारे में बहुत अच्छे से दोस्तों हर चीज बताई है। Do you know sorting algorithms?
भाई हो जाता है, भले आप कितना भी अच्छा कर लो, बट इंटरव्यूअर को सेटिस्फिकेशन नहीं मिलती कि भाई मुझे और जानना है। लाइक like, अब ये पूछ रहे हैं इनसे सॉर्टिंग एल्गोरिथम्स के बारे में। अगर दोस्तों आपको आती है कॉन्फिडेंटली तो यस बोलिए। शिवम को तो आती थी सारी की सारी, लाइक मैं खुद शौक था कि उनसे जब बात कर रहा था, ही वॉज लाइक सर मुझे आती थी। मैंने कहा भाई इतना कहाँ से प्रिपेयर, लाइक डिजिटल में फिर क्यों नहीं हो पाए? बोलते हैं sir there was some like error, like इनके सिस्टम में कुछ दिक्कत हो गई थी उस दिन, तो I don't know, but he was fabulous. दोस्तों इन्होंने यस आंसर दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, open an open a notepad and explain how merge sort works, interviewer interviewer help while writing the algorithm. अब दोस्तों हुआ क्या, आपकी स्क्रीन तो शेयर ऑलरेडी थी जब उन्होंने आपने वो शेयर किया था कोड। और दोस्तों एक बात ध्यान रखिए, जब तक इस इंटरव्यूअर ना बोले स्टॉप कर दीजिए स्क्रीन शेयर या फिर कुछ, तो इंटरव्यूअर के अकॉर्डिंग चलिए, जो जो इंस्ट्रक्शन दे तो वही कीजिए। अब इंटरव्यूअर ने बोला है नोटपैड खोलकर मुझे मर्ज सॉर्ट बताओ, तो दोस्तों इन्होंने 10 मिनट तक ये मर्ज सॉर्ट एल्गोरिथम इनको एक्सप्लेन की थी। एचआर क्वेश्चन दोस्तों डिस्कस डिस्कस करते हैं। दोस्तों एचआर क्वेश्चन डिस्कस करने से पहले मैं आपको ऑलरेडी बता दूं, मैंने एक प्लेलिस्ट भी बना दी है TCS interview tips. उसमें दोस्तों मैंने ऑलरेडी पहले भी एक डिजिटल का डाल रखा था, एक दोस्तों मैंने निंजा का डाल रखा था, और दोस्तों मैंने अब कल एक वीडियो बनाई है जिसमें निंजा के बारे में बताया, तो प्लीज उन वीडियोस को भी चेक कीजिए। आप चाहते हो तो मैं प्लेलिस्ट का लिंक अपने डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से जाकर आप हर एक वीडियो चेक कीजिए दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, have you organise any event in your college. दोस्तों शिवम ने एज सच इवेंट ऑर्गेनाइज नहीं किया था, लाइक उनके फ्रेंड्स थे, बट उन्होंने इस सिचुएशन में बोल दिया यस सर मैंने किया था। अब भाई इन्होंने बहुत बड़ा रिस्क लिया था, पर सबसे बड़ी बात interviewer ने कोई प्रूफ नहीं मांगा कि आपने किया है नहीं, बट हाँ वो अपने फ्रेंड्स को देखता था तो उसने आंसर्स बहुत ही अच्छे से किए थे। दोस्तों फिर से बता दूं, अगर यहाँ पे TCS interview experience और चाहिए तो प्लीज इस यस पर क्लिक कीजिए, कम्युनिटी सेक्शन पर जाइए मेरे चैनल पर और यस जाकर कीजिए। और दोस्तों लाइक भी करिए और कमेंट सेक्शन में बताइए कि आपको डिजिटल का चाहिए, निंजा का interview एक्सपीरियंस चाहिए दोस्तों। नेक्स्ट था why you want to join TCS. दोस्तों इसका आंसर मैंने पिछली वीडियो में बहुत अच्छे से दे रखा है, मैं फिर से बता दूं, कभी भी कोई भी अपनी कंपनी के बारे में पूछना चाहता है कि आप हमारी कंपनी में क्यों आना चाहते हो, भाई आपको उसकी कंपनी की करनी है बहुत सारी तारीफ। आपको ये बोलना है सर TCS बहुत सारा एक्सपीरियंस, TCS में बहुत सारा एक्सपोजर मिलेगा, लर्निंग है, TCS सर लेटेस्ट टेक्नोलॉजीज पर वर्क करती है, तो सर आप ऐसा कुछ पूछिए दोस्तों, ऐसा कुछ बोल सकते हो दोस्तों। रेडी फॉर रिलोकेशन, पता नहीं है क्यों पूछा, बट हाँ अगर ऐसा क्वेश्चन पूछा जाता है भाई नो नहीं बोलना है। फ्रेशर से ये लोग रिलोकेशन नहीं करवाते, वर्स्ट से वर्स्ट सिचुएशन हो जाए जब करवा सकते हो। और दोस्तों एक बात बता दूं, TCS यार बहुत ज्यादा अच्छी कंपनी है, 1982 से इसने अभी तक एक भी एम्प्लॉय को निकाला नहीं है और मुझे नहीं लगता कोई एम्प्लॉय को निकालेगी। इवन इन दिस कोविड जहां बहुत सारी कंपनीज ने सैलरी लो कर दी थी या फिर अपने एम्प्लॉयज को फायर कर दिया था, TCS ने दोस्तों यहाँ हायरिंग कर रही है और वो भी बहुत बड़े स्केल पे, 40,000 फ्रेशर्स को हायर कर रही है। तो रीलोकेशन बोलते तो दोस्तों यस बोलिए, इसमें नो नहीं बोलना है। लाइक uh, वो आपकी बस सिचुएशन बेस्ड, लाइक फ्यूचर में अगर आप uh, कुछ ऐसा चांस आ जाता है लाइक 0.1% तो आप रेडी होंगे या नहीं। दोस्तों अगर आप नो बोल दोगे तो नेगेटिव इंपैक्ट जा सकता है, तो प्लीज यस बोलिएगा इसका आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन था anything you want to know. दोस्तों अगर interview जब भी पूछे anything you want to know, please कुछ ना कुछ जरूर पूछिए। आप ये पूछ सकते हो कि सर अगर मैं tcs में सेलेक्ट हो जाता हूँ तो मेरी रोल एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज क्या क्या रहने वाली है। और दोस्तों एक हॉट क्वेश्चन जो जरूर पूछना चाहिए कि sir in this Covid situation how did how did TCS has survived और व्हाट और what were the norms change in TCS। तो आप ऐसा कुछ पूछिए, बहुत अच्छा लगेगा क्योंकि interview को लगेगा कि सामने वाला कैंडिडेट बहुत एक्साइटेड है हमारी कंपनी के बारे में जानने के लिए। तो प्लीज ऐसे क्वेश्चन जरूर पूछिए दोस्तों interview के लास्ट में। तो दोस्तों ये था शिवम का पूरा का पूरा tcs का NQT Ninja प्रोफाइल का interview एक्सपीरियंस। अगर दोस्तों आपको बहुत और interview एक्सपीरियंस चाहिए तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कीजिए और मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। तो दोस्तों मैं जल्दी मिलता हूँ अपनी नई वीडियो में अपने नए टेक अपडेट के साथ। जब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद।